हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम आप सबके लिए लेकर आए हैं नमक पारा नमकीन की रेसिपी, जो आप लोग इन्हें लंबे समय तक भी स्टोर करके रख सकते हैं। तो आप लोग वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिए हैं 2 कप maida. आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद हम इसमें डालेंगे आधी चम्मच नमक। नमक डालने के बाद हम इसमें डालेंगे आधी चम्मच ajwain. ajwain को हम इस तरह से रगड़ के डालेंगे, तभी इसका फ्लेवर जो है वो अच्छा आता है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे 3 चम्मच घी। घी को गर्म करके डालें या फिर ऐसे ही भी डाल सकते हैं। अगर आप चाहें तो इसमें घी की बजाय तेल भी डाल सकते हैं। डालने के बाद हम इसको अच्छे से हम मिलाएंगे, अच्छे से सभी को हम मिक्स करेंगे ताकि इसका खास्ता है वो अच्छे से मिक्स हो जाए मैदे में। जितना अच्छा से इसमें खास्ता मिक्स हुआ रहेगा उतना ही अच्छा हमारा नमक पारा बनेगा। इसलिए हमें खास्ता को अच्छे से मिक्स करना है। कम से कम 4-5 मिनट तक हमें ऐसे ही मिक्स करते रहना है लगातार। मिक्स होने के बाद हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालते हुए हम इसका आटा गूंद लेंगे। आटा को हमें न ज़्यादा सख्त गूंदना है न ज़्यादा सॉफ्ट गूंदना है, हमें नॉर्मल गूंदना है। आटा को गूंथने के बाद हम लेंगे यहाँ पर एक चकला और उसके बाद हमने यहाँ पर लिए हैं एक प्लेट में थोड़ी सी maida, इसे हम लगाने के लिए रखे हैं। उसके बाद हमने यहाँ पर लिए हैं एक आटे की लोई और इसके बाद हम इसको अच्छे से हम हाथ से मिलाते हुए इसको थोड़ा सा ऊपर से चिकना करेंगे, सॉफ्ट करेंगे। उसके बाद हम जैसे ही रोटी बनाते हैं उसी तरह हम हल्का सा maida लगाएंगे चकला पे और लोई पर भी। और लगाने के बाद हम इसको अच्छी तरह से हम इसको बेलेंगे, बिल्कुल रोटी की तरह एकदम हम इसको पतला बेलेंगे। तो इसी तरह हम इसको रोटी से भी पतला बेलेंगे। देखिए रोटी से भी पतला है ये। बेलने के बाद हमने यहाँ पर लिए है एक चाकू। हम चाकू से हम इसको हम काटेंगे इस तरह से। अगर आप चाहे तो इसे कोई भी शेप में काट सकते हैं।
एकदम आसानी से कटता है ये, बिल्कुल भी मेहनत नहीं लगती इसमें। देखिए हमने इस तरह से एक तरफ से काट लिए है। उसके बाद हम चकला को थोड़ा सा टेढ़ा करके हम इसको इस तरह से हम तिरछा से कट करेंगे। आप इसे कोई भी शेप में कट कर सकते हैं। हम इसे इस तरह से छोटे-छोटे डायमंड शेप में कट कर रहे हैं। तो देखिए कितना अच्छा से कट हो गया है ये। तो अब हम क्या करेंगे, एक हम थाली लेंगे और हम थाली में इसको हम एकदम आसानी से हम निकालेंगे। ज़रा सा भी नहीं ख़राब होगा ये, एकदम आराम आराम से निकल जाएगा। इस तरह से देखिए हल्का सा चाकू घुसाइएगा, एकदम आराम से निकल रहा है ये, बिल्कुल भी इसका शेप ख़राब नहीं हो रहा है। इसी तरह हम सभी को हम निकाल लेंगे। निकालने के बाद फिर से हम यहाँ पर एक लोई लेंगे और उसी तरह हम बेलेंगे इसको एकदम पतला से। बेलने के बाद हम उसी तरह हम कट कर लेंगे और हम सभी को हम निकालेंगे, एकदम अच्छे से निकल जाएगा ये। निकालने के बाद हम इसी तरह हम सभी namak pare को हम बना लेंगे। और उसके बाद हमने यहाँ पर चढ़ाई एक कढ़ाई, उसमें हम डालेंगे तेल। डालने के बाद हम तेल को हम गरम करेंगे। उसके बाद हम इसमें namak pare को हम डालेंगे। तेल हमारा गरम होना चाहिए। डालने के बाद इसको हल्का हल्का हम हिलाएंगे, वो खुद ब खुद फूलने लगेगा। देखिए बस हल्का हल्का हमें हिलाना है इसे। सब फूलने के बाद उसके बाद हम फ्लेम को हम लो कर देंगे और लो फ्लेम पे हम इसको धीमी आंच में हम इसको जब तक इसका कलर चेंज ना हो जाए तब तक हम इसको तलेंगे। धीमी आंच में तलने से क्या होता है कि जो हमारा namak para है वो क्रिस्पी बनता है, क्रंची बनता है। तो देखिए यहाँ पर हमारा namak para का जो है कलर चेंज हो गया है। तो अब हम इसको निकालेंगे। निकालने के बाद हम इसको थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रख देंगे। उसी तरह हम बाकी के namak pare को भी हम इसी तरह हम तल लेंगे, उसी तरह हिलाते हुए।
तो यहाँ पर हमारा नमक पारा जो है बन के तैयार है। बहुत ही क्रिस्पी बनी है, बहुत ही टेस्टी बनी है। आप इन्हें स्टोर करके रख सकते हैं लंबे समय तक के लिए। आप इसे कभी भी खा सकते हैं, चाय के साथ भी सर्व कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल सा रेसिपी है, तो आप लोग इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें।